शाह जी ने यहां मेटिक बुला के होम डिपार्ट्मेंट में ये सब दुनों जो हैं दुनों माफ कर दिया अभ्यांस में रख दिया हैं और जब तक ये आल इंडिया मोटर ट्रांसपोर्ट से नेक्स मेटिक नहीं होगी कोई भी लागू नहीं होगे आपकी चिंता हिट एंड रन केस में जो आपकी चिंता थी कि 10 साल की सजा होगी जुर्माना होगा आपकी चिंता नहीं बलकि हमारी चिंता है आप हमारे परिवार का एक सदस्य हैं और मालक है तो चालक है चालक है तो मालक है ये चिंता का संग्यान एमटीसी ने अपनी जिम्मेदारी को समत्य हुए सई वक्त पर 28 दिसंबर को ही प्रधान मंत्री जी और अमिज शाजी को पत्र लिखकर इसमें क्यार नुकसान हो सकता है और ये लागू होगा तो क्यार नुकसान होगा किस तरह देश प्रभावित होगा ये चिंता हमने व्यक्त करा दी थी लेकिन अक्सर देखा जाता है कि सरकार समय पर संग्यान नहीं लेती है वही हुआ जो चिंता हमें थी जो डर था जो भै था वो एक तारीक से दिखने लगा और आपकी चिंता हम दिल्ली में भारत सरकार पर पास लेके आये हैं आज हमें साथ बजे ग्रे मंतराले ग्रे सचीव बल्ला जी के अध्यक्ष्टा में उच्छ तर्य एम टीसी के पदिकारियों से मिटिंग हुई और आपको सूचित करते हुए हमें ये खुशी है कि 106 इन ब्रैकेट दो में जो 10 साल की सजा ह और जुर्माना है वो कानून अब तक लागू नहीं हुआ है वो कानून अब तक लागू नहीं हुआ है और हम आपको पूरा अस्वाशन दिलाते हैं कि ये कानून लागू नहीं होने देंगे आपको कोई चिंता करने की जुरत नहीं है जो भी निरने होगा आपकी चिंता ह हम बार बार मंत्राले में भारा सरकार के पास लेके आ रहे हैं लेके आएंगे आपको एक बार फिर सुचित करना कर रहे हैं कि आपके जो मैंशा है कि दस साल की सजा और जुर्माने का कानून अभी लागू नहीं है अभी लागू नहीं है और हम आपको आस्वाशन दिलाते है कि आगे भी हम आप ये कानून लागू नहीं होने देंगे अगर ये कानून लागू होगा तो हमारी डेट बाडी के ऊपर सरकार को चलना पड़ेगा तो ये कानून लागू कर पाएगी हम आपसे अपील करते हैं कि आपकी चिंता जो मंशा थी उसका हल निकल चुका है आपसे अपील करते हैं कि अपने वहनों पर आईए अपने वहन बिना कोई डर के चलाईए हम पूरी टीम आपके लिए 24 बटा 7, 365 दिन हाजिर हैं आपसे एक पर फिर अपील करते हैं कि अपने वहनों पर आईए और वहन चलाईए और आपके चिंताएं दूर हुई हैं बहुत बहुत धन्यवाद बाल पलकी सिंग चेर्मेन कोर कमेटी और इंडिया मोटर ट्रांस्पूर्ट कॉंग्रेस देखिए मैंसेज यह है कि पहले भी हम कहते आये हैं मीडिया के मादयम से भी कहते आये हैं यह पहला आंदोलन था जो स्पॉंटेनियस रियक्शन थी तो इस तरह का जो भी आंदोलन होता है वह देश के लिए बहुत खत्रा पैदा करता है और उफिशली हम परिवार का सदस्य हैं यह कानून का विरोध करते थे उनके साथ में खड़े थे हम मैं विश्वाश रखते हैं और माध्यम से इसका हल निकला है जो आपको हमने बताया है कि यह कानून लागू नहीं है और यह कानून लागू नहीं होने देंगे जो चिंताएं ड्रैवरों की थी ओल इंडिया मोटे ट्रांस्पूर्ट कॉंग्रेस हमारे पास लेके आई है उच्छ तर यह मिटिंग हुई है और हम स्पष्ट करना जाते हैं यह सरकार की मैं बोल रहा हूं जो सरकार ने अपनी स्टेट्मेंट दी है मीडिया में दी करना फ speculator कर हमदेंगे और हमें आश्वासन दिया है और यह हम भी उन से अशोड कर किया है की काणून आगे भी लागूनी होगा एक प्रकरिया इस अ देखिए देखिए सुनिये बात यह देखिए देखिए मेरी बात सुनिये वो आज चर्चा का विशे नहीं है आज चर्चा का विशे यह था जो अंगार लगी है उसे कैसे बुजाना है सुनिये मेरी बात उसमें हम नहीं जाना चाहते आप अलग से प्रेस कॉंफरेंस कर है और आगे भी लागू नहीं होगा